आपको स्वागत है हमारे अंसाइटी क्लासिस में आप इस चैनल में नहीं तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब करें अगर साथ ही बेल आइकन को उच्वाद जागा मैं इस चैनल एक प्राइब से लेटर वीडियो डालते रहा था हूँ देख जाम से लेटर वीडियो डाल रहा हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिये का ताकि आपको नोटिफिकाशन मिल जाए एक एक प्राइंगल रहता है है गल ठीक है तो चले सबसे पहले बीपीटी थोरा में है कि एक ट्राइंगल रहता है एक ट्राइंगल ऐसे है ट्राइंगल है ठीक है और यह है एक ट्राइंगल है बीसी और यह है डी यह है ठीक है और यह और यह साइड हम लोगा पैरलल है हम लोगा गीवन क्या है गीवन है डी पैरलल BC, हम लोग को prove क्या करना है prove that AD by BD is equal to AE by EC हम लोग को prove करना है ठीक है, तो कैसे prove करेंगे सब्सक्राइब पहले देखिए हम लोग क्या करेंगे यह जो है, यहाँ पर हम लोग perpendicular डालेंगे AD पर हम लोग perpendicular डालें और AE पर perpendicular डालेंगे इसको नाम देदी है M, इसको नाम देदी है N ठीक है, अब इसको जोइन करेंगे DC और BE, यहाँ पर लिख देंगे लिख देंगे ME draw draw ME perpendicular to AD AND ND perpendicular to AE, ठीक है AND AND JOIN JOIN B AND DC ठीक है, यह होगिया इतना लिख देंगे आप लोग आगे, गीवन भी लिखने रहता है जब आप एक जाब में कुश्यान आएगा तो गीवन आप जरूर लिखें नहीं तो आपको मार्स काट ले जाएगे गीवन जरूर लिखें हम लोगों प्रूब करना है तो हम लोग सबसे पहले लेंगे IN TRIANGLE ADE यह TRIANGLE BDE यह TRIANGLE ठीकर, देगे क्या होगा अरिया अफ TRIANGLE ADE यह TRIANGLE BDE अरिया अफ TRIANGLE क्या होगा HAP ENTU BASE INTO HEIGHT HAP ADE में देखें ADE में BASE होगा आपका ADE BASE होगा आपका ADE ADE BASE लिख दिए हम लोग और HEIGHT होगा A M E M E लिख दिए अब BDE में देखें ट्राइंगल BD BDE Bस हो गया, आपका BD, Hap into BD Bस हो गया, और hight क्या होगा, हैट यही वाला होगा ना जी, इसका, हैट यही वाला होगा ना जी, हाँ, तो M e होगा इसका हैट, M e, M e कटीके, हाफ हाफ कटीके, हम लो लिख सकते है, अरिया ओफ ट्राइंगल, A D E बाइया ओफ triangle BD is equal to AD by BD, लिख सकते हैं न जी, एक दम लिख सकते हैं, ठीक है, अब देखें, अब इन triangle AED and triangle ECD, ठीक है, इन triangle AED and इन triangle ECD, ठीक है, देखें हम लोग कहा लिखेंगे, area of triangle AED by area of triangle ECD, ठीक है, area of triangle AED क्या होगा जी, देखें, area of triangle AED क्या होगा, आप तुम्हें लिख सकते हैं, base यह होगा न, AE होगा base, और height क्या होगा, height आपका ND होगा जी, तो ECD होगा, ठीक है, और height क्या होगा, height यह होगा न, ND होगा न, इसका height ND होगा न, इसका height ND होगा न, ठीक है, अब question में दिया हुआ था, question में given दिया हुआ था, कि हम लोग का DE parallel to BC है, तो देखें, flash में क्या लिखेंगे, देखें, DE parallel to EC, therefore, area of triangle, area of triangle BDE, area of triangle BDE, area of triangle BDE, ठीक है, and area of triangle CED, area of triangle CED, CET, ठीक है, is equal, because, because T parallel to EC, C, यह होगिया, तो जब हम लोग का, DE parallel to EC, यह होगिया, तो जब DE parallel to EC होगिया, तो देखें, sorry, triangle BDE is equal to triangle CED होगिया, तो हम लोग सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं, AD by, BD is equal to, AE by, EC, एई हम लोग को प्रूब करना था, प्रूब्ड होगिया, प्रूब्ड, ठीक है, यह प्रूब्ड होगिया, यह प्रूब्ड होगिया, आप है, सब कर सकते, इसको प्रूब्ड, अब हम लोग second question के ओर चलते हैं, देखें हम लोग का second theorem है, second theorem है हम लोग का, second theorem है, in a triangle, in a triangle, if square of one side is equal to the sum of square of other two side, then angle opposite to the first side is a right angle, देगे, इसो कैसे बनाएंगे, एक triangle हम लोग का दिया वाठी है, right angle triangle है, यह triangle हम लोग का, इसको हम लोग माल लेते हैं, a, b, c, ठीक है, हम लोग इसी का, एक similar triangle draw करते हैं, dotted line में, इसको हम लोग लेते हैं, p, q, r, तो हम लोग question में जो बोल रहा है ना, कि, यह, b, c, is equal to q, r है, और, a, b, is equal to p, q है, ठीक है, यह equal है, तो हम लोग को यह triangle 90 degree proof करना है, यह वाला, यह triangle हम लोग को 90 degree proof करना है, ठीक है, ठीक है, हम लोग सकते हैं, हम लोग सकते हैं, a, b, square, plus b, c, square, is equal to h, c, square, लिख सकते हैं, क्योंकि 90 degree है, ठीक है, यह triangle a, c, अब देखें, h, c, अब हम लोग इसको यह लिख सकते हैं, p, q, square, plus, q, r, square, is equal to h, c, square, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, vide, लिख सकते हैं, क्योंकि p, q, r, equal हापसमें, ठीक है, हो गया, तो हम लोग सहापसमें क्या मिल आप, इसको 1 मालीजे, इसको 2 माल लीजे, इसको मेल मिल गया, कि हमार हा, PR is equal to AC है ठीक है यह हम लोगों मिल लिया from 1 and 2 से कि PR is equal to AC जो यह PR है यह PR है यह AC के ब्राबर है ठीक है अब लेकिए हम लोग क्या गरेंगे इन triangle ABC and triangle EQR ठीक है अब लोग ने भी PR is equal to AC प्रूप किया प्रूप डेवर ठीक है अब यहां पर BC BC is equal to QR दिया वाथा पहले से given और हमारा AB is equal to PQ दिया वाथा given तो हम कह सकते हैं कि triangle ABC is concurrent to triangle PQR है ना by SSS है ना तब SS से प्रूफ हो गया हमारा कि triangle ABC concurrent to PQR है तो हम लोग इसको कह लिख सकते हैं कि angle B is equal to angle Q तो angle B हमारा पहले से 90 था तो यह भी angle Q भी 90 हो जाएगा by CPCP corresponding part of corresponding triangle ठीक है तो हम लोग अप्रूफ हो गया angle Q is equal to 90 प्रूफ यह हम लोग प्रूफ करना था तो यह theorem जो दोनों मैंने बताया है बहुत important है आप इस एक बार पढ़ लिजेगा अच्छा से पढ़ लिजेगा जो मैंने बताया आपको समझ माया की नहीं है कमेंट करें बताये अगर अच्छा लगा तो like किरें subscribe करें channel को share करें subscriber मेरे channel को थोड़ा बढ़ा है क्योंकि मेरे channel लिए है मैं इस चैनल में class 9th और 10th को maths पढ़ा हूँगा और important question भी upload करूँगा sub subject का तो चैनल को subscribe पर करकें आपको नोटोपी खेसर मिल जाए नहीं तक पर के लिए पाए जय ही जय भारत